बच्चों विजय सारडा दिस साइड और आज है CA CMA final FastTrack May 24 नवंबर 24 का lecture number two part A. Yes sir, आपने पहले दो वीडियो देख लिए होंगे और बहुत सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरीके से अपने सारे दोस्त, लाइब्रेरी, Telegram चैनल जहां जहां पे भी है सब बच्चों तक पहुंचा दो। अभियान बस सिंपल है, हर वो बच्चा उस पुस्तक को पढ़ेगा जो उस तक के जरूर मिलाएगा, अपने ड्रीम तक के जरूर मिलाएगा। एम हमारा आज भी सिंपल है, पढ़ो तो हद कर दो वरना प्रोग्राम रद्द कर दो। तो पिछले लेक्चर्स के अंदर में हम लोगों ने देखा कि भैया टैक्स कैलकुलेशन कैसे होते हैं और हम लोगों ने tax calculation for individual, HUF, AOP, BOI, AJPs के लिए देखा, राइट। अब हमें अदर असेसी के लिए टैक्स रेट्स भी देखने हैं। अब अदर असेसी कौन हुए भैया? फर्म हुआ, कंपनी हुआ, लोकल अथॉरिटी हुआ, कोऑपरेटिव हुआ, इनके लिए अब तक हम लोगों ने टैक्स नहीं देखा अंडर द ओल्ड स्कीम। याद रखिएगा हम लोग ओल्ड स्कीम को फॉलो कर रहे हैं और ओल्ड स्कीम के अंदर के टैक्सेशन हम लोग पहले देख रहे हैं, बाद में हम लोग 115 BAC एंड अदर सीरीज में जाएंगे जो अब डिफॉल्ट स्कीम हो चुकी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। याद रखिएगा वीडियो नेक्स्ट तब आएगा जब इस वीडियो के ऊपर भी 500 लाइक आ जाएंगे, यस और नो। नीचे दिए गए लिंक आपको हमारे Telegram ग्रुप के ऊपर ज्वाइन करवा देगी और इस वीडियो के नीचे ही आपको क्या करना है, अगर ये बुक पर्टिकुलरली बाय करना है तो वहां पे अवेलेबल है, नहीं तो आप जो बुक या मॉड्यूल भी देख रहे होंगे तो परफेक्टली फाइन है, उससे पढ़ते रहो, कोई तकलीफ नहीं है। कंटेंट पूरा का पूरा मिल जाएगा, कहीं कोई तकलीफ नहीं है। उम्मीद कर रहा हूं आप लोगों ने पिछले टैक्स कैलकुलेशन की प्रैक्टिसेस जरूर करी होंगी। तो मालिक स्टार्ट करते हैं लेके प्रभु का नाम। टैक्स रेट फॉर कंपनीज। अगर मैं कंपनीज की बात करूं, राइट, कंपनीज को मेजरली दो तरीके में क्लासिफाई किया जा रहा है, एक है डोमेस्टिक कंपनी, दूसरा है foreign company. Now please understand, इनके डेफिनेशंस आपके काम की नहीं है फॉर टैक्स कैलकुलेशंस। यस, आगे चल के you know domestic company के टैक्सेशन आएंगे तब उनके डेफिनेशंस को देख लेंगे। और हाल फिलहाल में ये समझना है दो तरह की कंपनीज होती है, एक है डोमेस्टिक कंपनी, दूसरी है फॉरेन कंपनी। नाउ क्योंकि फॉरेन कंपनी इंडिया में ऑपरेट कर रही है, इससे डोमेस्टिक बिजनेस को डेफिनेटली अफेक्ट होगा, तो फॉरेन कंपनी के जो टैक्स रेट्स होंगे वो ऑब्वियसली हायर होंगे as compare to the Indian companies, that is domestic companies. ठीक है, अब सबसे पहले समझते हैं फॉरेन कंपनीज के लिए। देखिए फॉरेन कंपनीज के टैक्स रेट जो है ये हर इनकम स्लैब के लिए सेम है, लेकिन इनकम जैसे जैसे इंक्रीज होगी इनके सरचार्ज रेट के अंदर में क्या किया गया है, इंक्रीज किया गया है। तो जरा ध्यान से सुनिए, till 1 crore foreign companies are not liable to surcharge. तो इनके लिए टैक्स सिस्टम क्या हो गया, इनके लिए टैक्स सिस्टम हो गया income of up to 1 crore rupees 40% is the tax plus 4% cess. Yes, यानी यहां पे फाइनेंस एक्ट ने कोई अमेंडमेंट नहीं किया हुआ है, ये बिल्कुल सेम रखा हुआ है। If the income of foreign company exceeds 1 crore and it is within the bracket of 10 crore, so if the income of foreign company is between 1 crore to 10 crore, yes, the Tax will be 40%, surcharge will be 2%, HEC will be 4%. Yes और नो? तो यहां पे सरचार्ज जो है इनके लिए 2% रखा गया है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि भैया सरचार्ज पर्सन टू पर्सन क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। और यहां पे फॉरेन कंपनी के लिए टैक्स रेट है 40%, surcharge is 2% and HEC is 4%. Yes, if the income is within the bracket of 1 crore to 10 crore. If the income of foreign company exceeds 10 crore तो tax will be 40%, surcharge will be 5% and HEC will be 4%. तो जहां फॉरेन कंपनी की इनकम 10 करोड़ रुपए के ऊपर चले गई, इनका जो सरचार्ज होगा ये 2% की जगह कितना हो जाएगा, 5%। तो चलिए दिमाग में वापस से फिट करते हैं। सबसे पहले फॉरेन कंपनी, फॉरेन कंपनी के लिए टैक्स रेट क्या है, up to 1 crore 40% plus 4%, 1 crore to 10 crore 40% plus 2% plus 4% and you know about 10 crore it will be 40% plus आपका 5% प्लस 4%। एवरीवन यस और नो? अच्छा, कुछ बातें बहुत बेसिक से समझने लायक। फॉरेन कंपनी को जो स्पेशल इनकम आती है उन पे टैक्स रेट स्पेशली होता है। जैसे अगर फॉरेन कंपनी को लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आएगा तो उस पर स्पेशल रेट ऑफ टैक्स ही लगेगा। ये जनरल रेट ऑफ टैक्स है जो उनको प्रोवाइड किया गया है। अच्छा जी सर, सर एक और बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। फॉरेन कंपनी के लिए कोई बेसिक एग्जम्पशन लिमिट नहीं है, मतलब इनकी जो इनकम है ये स्पेशल रेट पे ही क्या होने वाली है, you know इनकी जो इनकम है ये इनके ही रेट के ऊपर लागू होने वाली है। तो जनरली 40%, 2% and 5% is the surcharge rate, 4% is the HEC, special income at special rate के ऊपर ही लग जाएगा। इनको कोई बेसिक एग्जम्पशन लिमिट नहीं मिलता, मतलब जो 2,50,000, 3 लाख और 5 लाख का कंसेप्ट है वो नहीं है। इनकी इनकम एक रुपए से टैक्सेबल होने वाली है, इनकी इनकम एक रुपए से टैक्सेबल होने वाली है। यस और नो? फर्दर आप जैसे आगे बढ़ेंगे तो आपको पता चलता है कंपनीज जो होती है इनके ऊपर मैट भी एप्लीकेबल होता है, that is minimum alternate tax. तो उसको भी हम आगे देखेंगे कि ये कब एप्लीकेबल होता है, क्या एप्लीकेबल होता है और उस पर ऊपर टैक्स रेट क्या है, आगे देखेंगे, डोंट वरी। अगेन मैं आपको रिपीट कर दूं, बहुत सारी चीजें टैक्स में ऐसी है जो आप सिर्फ यहां समझते हैं और उसका इंटरप्रिटेशन आपको सामने समझता है, तो होल्ड करके रखिएगा। अब आते हैं डोमेस्टिक कंपनी के ऊपर। देखिए डोमेस्टिक कंपनी के टैक्स रेट समझने के लिए आपको थोड़ा सा हिस्ट्री समझना जरूरी है। Let us understand. रेगुलर होता तो मैं आपको बहुत डिटेल्ड हिस्ट्री बताता, फास्ट ट्रैक में लिमिटेड एग्जाम ओरिएंटेड कर लेते हैं। अब देखिए क्या हुआ था, <clears throat> 2019 की बात है, 2019 की बात है, कंपनीज के लिए you know tax rate changes होने वाले थे, लेकिन इसका और ब्रीफ हिस्ट्री 2014 से जाता है। 2014 जब एग्जिस्टिंग मोदी गवर्नमेंट क्या करने वाली थी, इलेक्शन लड़ रही थी, तब इन्होंने एक वायदा किया था। वायदा ये था कि भैया हम कंपनीज के टैक्स रेट को कम करेंगे, राइट। और जैसे ही 2014 के अंदर में ये पावर के अंदर में आए तो इन लोगों ने क्या कहा, पहले ही साल में टैक्स रेट डोमेस्टिक कंपनी का जो 30% हुआ करता था इसको 29% कर दिया। वादा ये था टैक्स रेट 30 से 25% पे लेके आएंगे, तो इन्होंने पहले साल आते ही क्या कर दिया, 29% पे लेके आ गया, जिससे इंडस्ट्री जो है वो बहुत खुश हो गई, क्योंकि 1% का टैक्स सेविंग इनके लिए बहुत बड़ा था।
अगले तीन साल तक के इन्होंने टैक्स कम ही नहीं किया, अगले तीन साल तक के इन्होंने टैक्स कम ही नहीं किया। तीन साल बाद जो अपोजिशन पार्टीज है और इंडस्ट्री है, इससे कंसर्न आया कि यार आपने तो कहा था पच्चीस परसेंट पे लेके आएंगे और आपने तो लेके ही नहीं आया। तब जाकर के existing government, that is Modi government ने क्या किया, एक जबरदस्त गेम प्लान खेला। जबरदस्त गेम प्लान ऐसा खेला कि पहले साल में इन्होंने कहा कि अगर कोई भी कंपनी इनके दो साल पहले का टर्नओवर, इनके दो साल पहले का टर्नओवर अगर पचास करोड़ से ऊपर नहीं है तो टैक्स रेट twenty five percent, otherwise tax rate thirty percent. मतलब इसे यूं समझिए, if in if you are standing in two thousand eighteen, तो ये कहते थे सिक्सटीन सेवनटीन का टर्नओवर, सिक्सटीन सेवनटीन का टर्नओवर अगर पचास करोड़ से ऊपर नहीं है तो आपका टैक्स रेट क्या होगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट, अदरवाइज आपका टैक्स रेट थर्टी परसेंट रहेगा। इससे कुछ कंपनीज तो खुश हो गई, लेकिन मैक्सिमम कंपनीज ने कहा यार तुमने तो हमारे को you know गलत कह दिया, तुमने तो कहा था हर कंपनी के लिए ट्वेंटी फाइव परसेंट लेकर के आएंगे, लेकिन आप तो you know सिर्फ वो कंपनी जिनका टर्नओवर पचास करोड़ है आप उनके लिए ही लेके आए। निर्मला सीतारमन जी ने कहा रुको जरा सब्र करो, हम अगले साल लेकर के आएंगे। अगले साल इस लिमिट को टू फिफ्टी करोड़ कर दिया गया। मतलब आप ऐसा समझिए, आप नाइनटीन ट्वेंटी में खड़े हैं तो आपको नाइनटीन ट्वेंटी का टर्नओवर नहीं देखना है, आपको टर्नओवर कब का देखना है, बिल्कुल सही सत्रह अठारह का टर्नओवर आपको देखना है। अब ऐसा क्यों किया? क्योंकि देखिए अठारह उन्नीस का टर्नओवर जो है ये कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस हो सकता है, पर सत्रह अठारह का जो टर्नओवर है वो तो हो सकता है ऑडिटेड ही हो, इसलिए इन्होंने क्या किया, उसको नहीं किया। दो साल पहले का टर्नओवर, आज का टर्नओवर इन्फ्लुएंस हो सकता है, पिछला हो सकता है अब तक ऑडिट ना किया गया हो, इसलिए इन्होंने उठाया दो साल पहले के टर्नओवर के बेसिस पर टैक्स सिस्टम को लेकर के आ गया। अच्छा जी, ढाई सौ करोड़ में मैक्सिमम कंपनीज आ चुकी थी, लेकिन अब तक इंडिया की सब कंपनीज नहीं आई थी भैया, कुछ स्पेशल कंपनीज को भी तो बेनिफिट देना होगा एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट को। तो इन्होंने क्या किया, बाकी की जो बड़ी कंपनीज थी जिनके टर्नओवर बहुत ह्यूज थे, इनको कहा रुको हम जरूर करेंगे। अगली बार इन्होंने क्या किया, इन्होंने इस लिमिट को चार सौ करोड़ पे शिफ्ट कर दिया और अब इसमें इंडिया की मैक्सिमम कंपनीज कवर हो गई। मैं नहीं कहता हूं ऑल कंपनीज कवर हो गई, पर इंडिया की मैक्सिमम कंपनीज चार सौ करोड़ के टर्नओवर में कवर हो गई। अब हम खड़े हैं कहां, तेईस चौबीस फाइनेंशियल ईयर में। तेईस चौबीस फाइनेंशियल ईयर में खड़े हैं तो बताइए टर्नओवर कहां का देखना पड़ेगा, इक्कीस बाईस। समझ में आ रही है बात? इक्कीस बाईस का टर्नओवर अगर किसी भी डोमेस्टिक कंपनी का, किसी भी डोमेस्टिक कंपनी का इक्कीस बाईस का जो टर्नओवर है अगर वो चार सौ करोड़ से नीचे है, the tax rate will be twenty five percent, otherwise the tax rate will be thirty percent. इस तरीके से ये पूरी हिस्ट्री आई है। अब आपके मन में एक सवाल आएगा, सर मान लीजिए कोई कंपनी आई ही बाईस तेईस में है तो फिर क्या? क्योंकि उसका टर्नओवर तो फिर इक्कीस बाईस में चार सौ करोड़ के नीचे ही है, टेक्निकली टर्नओवर जीरो ही है, कंपनी एग्जिस्टेंस में है ही नहीं, तो क्या उसको भी पच्चीस परसेंट मिलेगा?
Well the answer is no, उसको 30% मिलता है। बट हम आगे चल के देखेंगे जो ऑल्टरनेटिव टैक्स स्कीम है वो इनसे भी बेहतर है, और किसी डोमेस्टिक कंपनी के लिए कभी भी बेहतर होगा कि वो ऑल्टरनेटिव टैक्स स्कीम में चले जाए। समझाएँगे आगे। हाल फिलहाल में दो चीजें समझना है। डोमेस्टिक कंपनी है, दो बातें याद रखनी है। पहला, 21-22 का टर्नओवर देखिए, तो पिछले साल तक जो जो बच्चे नवंबर 23 एग्जामिनेशन दे रहे थे वो यहाँ पे 2021 देख रहे होंगे, क्योंकि फाइनेंशियल ईयर चेंज हो चुका है, अब यहाँ पे 21-22 है। लॉजिक क्लियर है सभी को? अच्छा जी, <clears throat> तो 21-22 का टर्नओवर किसी भी कंपनी का अगर 400 करोड़ के नीचे है तो आपको क्या करना है सर? आपको 25% is the tax rate, otherwise 30% is the tax rate. इसलिए ऐसे दो क्राइटेरिया बने। दूसरा, डोमेस्टिक कंपनी के जो सरचार्ज रेट है ये फॉरेन कंपनी के सरचार्ज रेट से अलग है, राइट? डोमेस्टिक कंपनी के केस में क्या है मैं आपको समझाता हूं। सबसे पहले मान के चलिए हम उस डोमेस्टिक कंपनी की बात करते हैं जिनका 21-22 में, 23-24 का टर्नओवर नहीं देखना है, 21-22 में क्या टर्नओवर था हमें वो देखना है। तो 21-22 प्रीवियस ईयर के अंदर में अगर उनका टर्नओवर you know 400 करोड़ के नीचे है and income is up to 1 crore, the tax rate will be 25% plus 4%. Yes, so companies के केस में सरचार्ज 1 करोड़ के ऊपर आता है। अगर कंपनी का you know income 1 crore to 10 crore है, कंपनी का इनकम, टैक्स रेट क्या होगा? ये टर्नओवर के बेसिस पे है। यस, टैक्स रेट क्या होगा? ये किसके बेसिस पे? टर्नओवर के बेसिस पे। टैक्स रेट क्या है? 25%। अगर कंपनी का इनकम 1 करोड़ टू 10 करोड़ है, 1 करोड़ टू 10 करोड़ है, tax rate is 25%, surcharge is 7% plus HEC is 4%। तो यहां पे डोमेस्टिक कंपनी के लिए जो सरचार्ज रेट है ये 7% है। अगर कंपनी, अगर कंपनी का इनकम अबाउट 10 करोड़ है, अगर कंपनी का इनकम अबाउट 10 करोड़ है तो tax rate is 25%, HEC is 4% and surcharge is 12%. Surcharge is 12%. So come on, come again. अगर कोई डोमेस्टिक कंपनी है 21-22 का टर्नओवर, 21-22 का टर्नओवर कितना है सर? 400 करोड़ के नीचे है, 400 करोड़ के नीचे है। अप टू 1 करोड़ 25% प्लस 4%, 1 करोड़ टू 10 करोड़ 25% प्लस 7% प्लस 4%। अगर अबाउट 10 करोड़ है तो 25% प्लस 12% प्लस 4%। गेटिंग द मालिक? ओके, नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं। अब जो कंपनी टर्नओवर के क्राइटेरिया को मैच नहीं कर रही, यानी या वो 21-22 में एग्जिस्ट ही नहीं करती थी या उनका टर्नओवर 400 करोड़ के ऊपर था, ऐसी सारी कंपनी के लिए टैक्स रेट क्या रहेगा बेटा? 30%। तो बस 25% को 30% से रिप्लेस कर दो, एवरीथिंग रिमेन सेम। सरचार्ज भी 7% और 12% if the income is above 1 crore और अबाउ 10 करोड़। तो बस यही एक चेंज आएगा, बाकी कहीं कोई चेंज नहीं है। मैं अगेन आपको याद दिला दूं, कंपनीज के लिए बेसिक एग्जम्पशन लिमिट्स नहीं है।
डायरेक्टली एक रुपए से 25, 30 और एज द केस में भी फॉरेन कंपनी के केस में 40% एप्लीकेबल होगा। यस और नो मालिक? तो ये था फॉरेन कंपनी का टैक्सेस। उम्मीद कर रहा हूं आपको मजा आ रहा होगा। अच्छा जी सर, अब आते हैं कंपनीज के अलावा अदर टैक्स रेट। नीचे एक टेबल दिया है, देखिए शॉर्टकट यहां पे बना करके दिया हुआ है, ध्यान से देखिएगा। Domestic company, other domestic company, foreign company, ये तीन हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं ऊपर ही प्रॉपर चार्ट बना करके। अब आते हैं नीचे फर्म, पूरे इनकम टैक्स में फर्म जहां जहां पे भी लिखा है एलएलपी वहां वहां पे आता है, एक्सेप्ट फॉर टू सेक्शन 44 एडी, 44 एडीए, इंटरलिंकिंग याद रखना। अब फर्म के लिए टैक्स रेट क्या है? अगेन फर्म को बेसिक एग्जम्पशन लिमिट का बेनिफिट नहीं मिलता, फर्म को बेसिक एग्जम्पशन लिमिट का बेनिफिट नहीं मिलता। फर्म के लिए भी टैक्स रेट है बेटा 30%। If the income exceed 1 crore surcharge is 12%, HEC तो 4% है ही अक्रॉस ऑल एसएससी। तो हर एसएससी के लिए एचईसी 4% ही है, रेस्ट सिर्फ सरचार्ज क्या हो रहा है चेंज, और टैक्स रेट एज में द केस में भी चेंज हो सकते हैं। तो फर्म एलएलपी के लिए टैक्स रेट कितना है बेटा 30%, surcharge if the income exceeds 1 crore 12% and HEC will be at the rate of 4%. Basic exemption limit benefit नहीं मिलता, एक रुपए से इनकम कंप्लीटली टैक्सेबल है। अच्छा जी सर, नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं लोकल अथॉरिटी। यस और नो? लोकल अथॉरिटी की अगर मैं बात करूं तो लोकल अथॉरिटी के अंदर में आता है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, पंचायत, जिनकी इनकम टैक्सेबल होती है। हालांकि इनकी most of the income exempt होती है, पर जो टैक्सेबल इनकम है ये 30% पे टैक्स होता है। If the income exceed 1 crore 12% का सरचार्ज है and HEC is at the rate of 4%। यानी सीधे शब्दों में कहूं तो फर्म का ही टैक्स रेट इनको भी एप्लीकेबल होता है। शॉर्टकट में पढ़ने का, फर्म का ही टैक्स रेट इनको भी एप्लीकेबल होता है, विषय खत्म। यस और नो? फर्म का ही टैक्स रेट इनको भी क्या होता है बेटा, एप्लीकेबल होता है। अब नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटी। देखिए पता नहीं क्यों पर मेरा दिल कहता है मई 24 या नवंबर 24 एग्जामिनेशन, और एज द केस में भी CMA final वालों के लिए जून 24 या दिसंबर 24 एग्जामिनेशन, राइट। अब for the purpose of, uh, you know, uh, repetition of word, मैं CMA Final वालों के लिए भी मैं आपको एक बात बता दूं, मैं सिर्फ मई 24 नवंबर 24 कहूंगा ताकि मेरे को सेम बातें बार बार रिपीट ना करना पड़े। तो प्लीज इस बात को हियर एंड आफ्टर अंडरस्टैंड कीजिएगा और इसको दिल पे मत लगाइएगा। इनकम टैक्स सीए, सीएस और सीएमए में फर्क नहीं करता, right, the law remain same. Yes, तो सीएस वाले भी कोई होंगे तो जून और दिसंबर की जगह मैं मई 24 नवंबर 24 बोल दूंगा ताकि वो वर्ड्स के रिपीटेशन मेरा बच जाए और आपका टाइम बच जाए। तो प्लीज अंडरस्टैंड दिस। यस, अच्छा जी, तो मई 24 नवंबर 24 में मुझे स्पेसिफिकली लगता है कोऑपरेटिव के ऊपर आपको एक क्वेश्चन आना ही आना है। सर इसके मैं तीन मुख्य रीजन बताता हूं। पहला, पिछले 2 साल से कोऑपरेटिव के अंदर में कंटिन्यूअस अमेंडमेंट हो रहा है। दूसरा, कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए इस बार एक नया ऑल्टरनेटिव टैक्स स्कीम लेकर के आया है। और तीसरा, it's been 3 to 4 attempts जबकि कोऑपरेटिव के ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। तो मुझे स्पेसिफिकली लग रहा है आप please taxation of cooperative society जो हमारे आगे के चैप्टर्स में कवर होगा उसके अंदर में से एक क्वेश्चन जरूर आएगा और उसको आप प्रैक्टिस करके जाना। हमने क्वेश्चनर के अंदर में भी इसके ऊपर क्वेश्चन रखे हैं तो वो आप प्रैक्टिस करके जाना, ये अच्छी चीज है। ओके जी, सो कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए ओल्ड टैक्स स्कीम के अंदर में टैक्स रेट्स क्या है। अगर कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी है Up to first ten thousand rupees as income, जी हाँ मात्र दस हजार, up to first ten thousand of income, you know ten percent is the tax rate. On the next ten thousand twenty percent is the tax rate. On the balance of whole income thirty percent is the tax rate. तो मान लीजिए अगर एक लाख रुपए इनकम है, पहले दस हजार पे दस percent, next ten thousand that is up to twenty thousand, twenty percent, और बचे हुए पूरे के पूरे अमाउंट के ऊपर आपको thirty percent is the tax rate. यहां पे पिछले सालों एक अमेंडमेंट आया था, ध्यान से सुनिए। If the income of cooperative society exceed one crore, if the income of cooperative society exceed one crore, तो surcharge is seven percent. If the income of cooperative society exceed ten crore, surcharge is twelve percent, HEC four percent तो है ही। यानी इनके जो सरचार्ज रेट है ये डोमेस्टिक कंपनी से इंस्पायर्ड है। यस, इनके जो सरचार्ज रेट है ये डोमेस्टिक कंपनी से इंस्पायर्ड है। टैक्स रेट इनके अपने खुद के हैं। पहले टेन थाउजेंड पे टेन परसेंट, नेक्स्ट टेन थाउजेंड पे ट्वेंटी परसेंट, रेस्ट के ऊपर थर्टी परसेंट। इनकम अगर एक करोड़ या दस करोड़ के ऊपर जाती है तो सरचार्ज इज सेवन और twelve percent, otherwise HEC is four percent. Yes और नो मालिक? अगेन मैं आपको याद दिला दूं, company, firm, local authority, cooperative society, इनको कोई बेसिक एग्जम्पशन लिमिट्स नहीं दिया गया है। आप कोऑपरेटिव को भी देखेंगे तो कोई बेसिक एग्जम्पशन लिमिट नहीं दिया हुआ है, इनकी इनकम डायरेक्टली टैक्सेबल है। तो एक रुपए भी है तो सीधा टैक्स रेट लगाने का टेंशन लेने का नहीं। यस और नो? चलिए, जो कंपनीज है ये ऑप्ट कर सकती है अल्टरनेटिव टैक्स स्कीम, जो हम लोग आगे देखेंगे। खैर अब ऑप्ट वाला सिचुएशन थोड़ा सा अलग हो चुका है। Companies can further be subject to MAT provisions, minimum alternate tax provision, and cooperative societies के लिए भी alternative tax schemes है, राइट? अच्छा जी, अब ध्यान से समझिएगा, एओपी बीओआई, एओपी बीओआई का सरचार्ज वही एप्लीकेबल होता है जो इंडिविजुअल को एप्लीकेबल होता है, लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन था जो पिछले सालों ऐड किया गया था। इस बात को ध्यान से सुनिएगा। अगर कोई एसोसिएशन ऑफ पर्सन है जिसके सारे मेंबर सिर्फ कंपनी है, क्योंकि देखिए एक बार बस छोटा सा बेसिक रिकॉल करवा देता हूं आपको इंटर का। Yes, AOP consist of person और पर्संस, मतलब एक इंडिविजुअल एक कंपनी मिलके एओपी बन सकता है, दो कंपनी मिलके भी एओपी बन सकता है, एक फर्म और कंपनी मिलके भी एओपी बन सकता है। So AOP consist of person और पर्संस। चलिए वापस आइए, अगर कोई एक ऐसी एओपी है जिसके सारे मेंबर सिर्फ कंपनी है, अगर कोई ऐसी एओपी है जिसके सारे मेंबर सिर्फ क्या है, कंपनी है, तो ऐसे केस में उनका जो सरचार्ज रेट है इसको चेंज किया गया है। जनरल रूल, एओपी का सरचार्ज रेट क्या है बेटा, जो इंडिविजुअल को एप्लीकेबल था वही सरचार्ज रेट। लेकिन अगर कोई ऐसी एओपी है जिसके सारे मेंबर क्या है, सिर्फ कंपनी है, तो उनका जो सरचार्ज रेट है इसे क्या किया गया है, चेंज किया गया है। अब इसमें क्या चेंज किया गया है, देखिए मैं आपको पहले याद दिला देता हूं। इंडिविजुअल के सरचार्ज रेट क्या थे? 10%, 15%, 25%, 37%। Do you agree? Yes. अब इन्होंने क्या किया है, जरा ध्यान से सुनिएगा। अगर कोई ऐसी एओपी है जिसके सारे मेंबरशिप कंपनी है, कंपनी का मैक्सिमम सरचार्ज रेट क्या था? 7% और 12% एज द केस में भी। अब अगर कोई ऐसी एओपी है जिसके सारे मेंबर कंपनी है, तो वो तो ये बोलेंगे ना भैया हमारा मैक्सिमम रेट ऑफ सरचार्ज तो 12% था, तुम कहां 25 और 37 पे लेके जा रहे। तो ऐसे केस में इस बात को समझा गया और लॉ को सूटेबली चेंज किया गया और कहा गया अगर कोई ऐसी एओपी है जिसके सारे मेंबर सिर्फ कंपनी है, तो ऐसे केस के अंदर में मैक्सिमम रेट ऑफ सरचार्ज 15% ही होगा। ऐसे केस में मैक्सिमम रेट ऑफ सरचार्ज क्या होगा बेटा? 15% ही होगा। So if the AOP's income exceed 50 lakh, 10%. If the AOP's income exceed 1 crore, 15%. If the AOP's income exceed 2 crore or 5 crore, still it will remain 15% only. Still it will remain 15% only if it is an AOP which only consists company as member, which only consists AO company as member. So check कीजिएगा, if it is an AOP consisting only company as member whose total income exceed 1 crore, where the total income exceed 1 crore, the surcharge is payable at the rate of 15%. तो 1 करोड़ के ऊपर जैसे ही आप चले गए 15% आ जाएगा। So income exceeding 50 lakh but does not exceed 1 crore, surcharge is 10%. जहां आप 1 करोड़ के ऊपर चले गए 15%। अब 2 करोड़ और 5 करोड़ का स्लैब इनके ऊपर एप्लीकेबल नहीं है। तो अब मैं इसको दो कैटेगरी में डिवाइड करता हूं, जल्दी से मेरे को जवाब दीजिएगा, ठीक है। एओपी जिसमें कंपनी के अलावा दूसरे लोग भी मेंबर है, इनका सरचार्ज रेट क्या होगा जो इंडिविजुअल को एप्लीकेबल है, राइट। 50 लाख तक के कोई सरचार्ज नहीं, 50 लाख टू 1 करोड़ 10%, 1 करोड़ टू 2 करोड़ 15%, 2 करोड़ टू 5 करोड़ एवरीबॉडी 25% एंड अबव 5 करोड़ 37%। कोई एओपी है जिसमें सिर्फ क्या है बेटा, कंपनी एज मेंबर है, तो इनके लिए सरचार्ज रेट क्या होगा? Up to 50 lakh nil, 50 lakh to 1 crore 10%, 1 crore to 2, uh, sorry 50 lakh to 1 crore 10%, 1 crore and above 15%। अब यहाँ पे 2 करोड़ 5 करोड़ का कोई गेम ही नहीं है। Are you getting the point? Yes sir. <clears throat> चलो बेटा, हाँ, तो यहां पे हम लोगों ने क्या किया सर, यहां पे हम लोगों ने किया tax rate calculation, tax rate calculation for other assessee as well. Yes और no? For other assessee as well. चलिए, इज दैट डन? बहुत बढ़िया। एक बार इसको फटाक से रिकॉल करो, चेक कर लो क्या पढ़ा हम लोगों ने। यही देखो पढ़ लोगे ना तो फायदा हो जाएगा। यही 2 मिनट के लिए फटाफट जब मैं टाइम दूंगा आपको रिवाइज कर लो, आपका फायदा हो जाएगा। चेक करो जल्दी से।
चलिए सर, उम्मीद है एक बार आपने देख लिया होगा। देखिए हमने क्या क्या कंसेप्ट पढ़ लिए, टैक्स कैलकुलेशन पढ़ लिया, HEC, rebate, special adjustment, surcharge, फिर हम लोगों ने टैक्स रेट फॉर अदर्स भी पढ़ लिया, राउंडिंग ऑफ भी पढ़ लिया। अब हम आते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के ऊपर, जिस कंसेप्ट का नाम है मार्जिनल रिलीफ। अब ये मार्जिनल रिलीफ क्या है और ये मार्जिनल रिलीफ लाया क्यों गया है? Now understand, the effect of surcharge is such that your tax payable exceeds your additional income earned. तो यहां पे मार्जिनल रिलीफ क्या किया गया है, अप्लाई किया गया है। Let me give you an example. Let me give an example. Example से समझाता हूं आपको, ज्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएगा। इस एग्जाम्पल को आप ना लिखें तो बेहतर है, सुनिएगा, ठीक है, सिर्फ समझ लेना, आपको लिखने का काम नहीं है, जहां लिखने की जरूरत होगी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है मालिक। तो मालिक बात समझना, सपोज मेरी इनकम 50 लाख रुपीज है, सपोज करते हैं मेरी टोटल इनकम 50 लाख रुपीज है, मैं इंडिविजुअल हूं, रेसिडेंट है, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। अब अगर मेरी टोटल इनकम 50 लाख रुपीज है तो 10 लाख तक के मेरा टैक्स कितना आ रहा है, 1,12,500। We all know that up to 2,50,000 nil, next 2,50,000 पे 5% 12,500, नेक्स्ट 5 लाख पे 20% 1 लाख, इन टोटल 10 लाख तक के 1,12,500, ठीक है। अब बचे हुए 40 लाख, 40 लाख के ऊपर कितना परसेंट आएगा मालिक, 30% आएगा। ये मेरे हिसाब से आता होगा 12 लाख रुपीस, तो आपका टोटल बनता है 13,12,500 रुपीस। एवरीवन यस, चेक कर लो अपने मस्त कैलकुलेटर के ऊपर, यस चेक कर लो अपने मस्त कैलकुलेटर के ऊपर, ठीक है। ये आया 13,12,500, ये आया आपका टैक्स। अब मेरे को एक बात बताइए, since the income does not exceed 50 lakh rupees, surcharge will be nil, everybody yes, but there will be HEC at the rate of 4%. Do you agree? So there will be HEC at the rate of 4% which comes to 48,000 rupees and your sum total will come to, wait, यहाँ पे सरचार्ज HEC जो है ये गलत आया था, मैंने 12 लाख पे लिया था, 52,500. Yes, 13,12,500 into 4%, 52,500 add करके टोटल अमाउंट आती है आपकी 13,65,000. यस, ये बना आपका final tax liability. Do you agree? एक बार सभी लोग चेक कर लेना। So if my income is 50 lakh rupees, the tax payable on that income comes to 13,65,000 under the old scheme. Yes or no? अच्छा जी. Now suppose I just increase my income to 51 lakh. I just increase my income by 1 lakh rupees. ठीक है, मैं सिर्फ 1 लाख रुपए से अपनी इनकम को बढ़ा देता हूं। अब क्या होता है जरा देखते हैं। तो टोटल इनकम में से basic exemption limit and everything हटा करके अगर मैं सीधा टैक्स निकालूं तो भाई साहब 10 लाख तक के मेरे को टैक्स आएगा 1,12,500, that is 1,12,500. Yes, what is my balance income? 41 lakh. What is my balance income? 41 lakh. The Tax rate on 41 lakh is 30%. So let's say 41 lakh into 30%, that comes to 12 lakh 30,000. Total comes to 13 lakh 42,500. This comes to my tax, everyone. So tax is 13 lakh 42,500. Everyone please check. Yes. Now since my income is exceeding, since my income is exceeding what? My income is exceeding 50 lakh, there will be surcharge. The surcharge will be at the rate of 10%. So 10%. This will come to one lakh thirty-four thousand two fifty. So my total tax before HEC comes to fourteen lakh seventy-six thousand seven fifty. Agreed? Now HEC is pending, so HEC will be at the rate of 4%. So into 4% comes to 59070. So total tax payable is 1535820. Check कर लेना, fifteen lakh thirty five thousand eight twenty. एक बार सब लोग चेक कर लो फटाक से। हमने सबसे पहले 10 लाख तक का टैक्स निकाला, बैलेंस इनकम पे 30% टैक्स निकाला, इस पे सरचार्ज ऐड किया because income was exceeding 50 lakh rupees. फिर हम लोगों ने क्या किया सर, HEC ऐड कर दिया और आपका फाइनल टैक्स कैलकुलेशन निकाल दिया। नाउ अंडरस्टैंड, मैंने इनकम कितने से बढ़ाई थी? मात्र 1 लाख रुपए से। मैंने इनकम कितने से इंक्रीज करी थी? मात्र 1 लाख रुपए। That is income was increase just by 1 lakh rupees. But you can see the tax effect approximately raised by 1.70 lakhs. Approximately, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली मेरा टैक्स 1 लाख के ऊपर से बढ़ गया। अब एक आम टैक्स पेयर के ऊपर जेन्युइन हार्डशिप सोच करके देखिए, एक आम टैक्स पेयर के ऊपर जेन्युइन हार्डशिप सोच के देखिए, वो बोलेगा ये 1 लाख मैंने कमाया ही क्यों, ये 1 लाख मैंने कमाया ही क्यों, इससे अच्छा तो उसको टाइम दे देता, वो चिल्लाती रहती है I think it's not working any more, you don't have time any more. ये 1 लाख रुपए कमा के, मतलब ऐसा कैसा टैक्स कैलकुलेशन है जहां पे इनकम तो मैंने 1 लाख से बढ़ाई लेकिन मेरा टैक्स 1 लाख से ज्यादा से बढ़ गया, मेरा टैक्स 1 लाख से ज्यादा से बढ़ गया। भाई ये कौन सा लॉ है? जेन्युइन हार्डशिप है। यस, जेन्युइन हार्डशिप है। अब ये हार्डशिप क्यों हुई? स्लाइटली इनकम बढ़ने के कारण सरचार्ज इफेक्ट आया और इस सरचार्ज का इंपैक्ट ये पड़ा that the additional income earned is lower than the additional tax payable. देखिए टैक्स पेयर को टैक्स पे करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि उसको तो वैसे भी पे करना है, लेकिन उसको तब जरूर इशू हो जाएगा जब उसके टैक्स इनकम अर्न्ड से भी ऊपर चले जाए। अब उसकी एडिशनल इनकम, अगर इनकम 50 लाख तक के ही होती तो टेक्निकली उसको सरचार्ज पे करने की जरूरत ही नहीं होती। हेलो, अगर उसकी इनकम 51 लाख हो जाती है तो ये 1 लाख तो गए गए, ऊपर से और 70,000 अप्रोक्सीमेटली उसको पे करना है।
वो आदमी क्या करेगा, उसके पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा अपनी इनकम को चेंज करने के अलावा। वो पूरी कोशिश करेगा कि अब उसकी इनकम 50 लाख से नीचे ही दिखे, और इस चक्कर में वो क्या कर देगा, टैक्स के साथ चोरी कर देगा, कहीं जाके उसको आगे फिर पेनल्टी लगने वाली है 200% की फॉर मिस रिपोर्टिंग, यस और नो। तो ऐसे केसेस के अंदर में क्या किया गया, मार्जिनल रिलीफ दिया गया सरकार के द्वारा, क्योंकि सरकार को भी समझ में आया। देखिए सरकार ये लॉ चेंज नहीं कर सकती, आप सोच के देखिए ना, अगर मैं पूरे इंडिया की बात कर रहा हूं तो hardly there will be few people जो इस ब्रैकेट के अंदर में आ रहे होंगे। It is not possible that everyone will fall 51 lakh only, no, ये बहुत कम लोगों के केस में आएगा, बहुत कम लोगों के केस में आएगा जिसमें सारे एडजस्टमेंट हो चुके होंगे, यू नो, आपको भी पता है, आपने ऑफिसेस के अंदर में काम किया है, सारे एडजस्टमेंट्स हो चुके होंगे, बट इससे इनकम कम पॉसिबल दिख ही नहीं रही है, तो बहुत कम ऐसे लोग होंगे। ऐसे लोगों के लिए क्या किया गया, मार्जिनल रिलीफ लाया गया। ऐसे लोगों के लिए क्या किया गया, मार्जिनल रिलीफ लाया गया। कुछ कंसेप्ट्स बहुत क्लियरली समझ लेना। Marginal relief is for all type of assessee, come on come again, marginal relief is for all type of assessee, जरूरी नहीं है सिर्फ इंडिविजुअल के लिए, हर टाइप ऑफ असेसी के लिए एप्लीकेबल है। यस। दूसरी बात, मार्जिनल रिलीफ के लिए कोई फिक्स अमाउंट नहीं है, बराबर है, ये ट्रायल एंड एरर से आता है कि एग्जैक्टली किस अमाउंट पे मार्जिनल रिलीफ आएगा। मार्जिनल रिलीफ कहां वर्क करेगा, उन हर जगह पे वर्क करेगा जहां उसकी एडिशनल इनकम अर्न, यहां पे एडिशनल इनकम का मतलब क्या है, 1 लाख रुपीस, जहां उसकी एडिशनल इनकम अर्न, यस, उसके टैक्स पेबल से कम है। अब यहां पे एडिशनल टैक्स पेबल कितना आ रहा था, एडिशनल टैक्स पेबल कितना आ रहा था, 70,000, क्योंकि टैक्स बन रहा था 1,70,000। यस, तो अगर ऐसा हो रहा है जहां पे उसकी इनकम से ज्यादा उसका टैक्स आ रहा है because of the surcharge effect, वहां पे आपको क्या आएगा, मार्जिनल रिलीफ आएगा। यस और नो सर? तो हर एसएससी के लिए एप्लीकेबल है। दूसरा, हर उस जगह पे आएगा जहां पे स्लाइट इनकम एक्सीड होने के कारण आपका जो सरचार्ज इंपैक्ट है ये बहुत ज्यादा एक्सीड हो रहा है, तो ऐसे केस में मार्जिनल रिलीफ आएगा। अब मार्जिनल रिलीफ को कंप्यूट कैसे किया जाता है? अच्छा, तीसरी बात, क्या मार्जिनल रिलीफ के लिए कोई फिक्स अमाउंट है कि हाँ इतने तक के ही मार्जिनल रिलीफ आएगा? सर ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि जहां जहां सरचार्ज इफेक्ट है उन हर जगह पे मार्जिनल रिलीफ है। Let me give you brief. 50 51 lakh, 1 crore 1 lakh, 2 crore 2 lakh, 5 crore 2 lakh, इन हर जगह पे मार्जिनल रिलीफ है। जिन मतलब आप देखो ये जहां जहां पे भी सरचार्ज इंपैक्ट आना है उन हर जगह पे मार्जिनल रिलीफ आना है। तो it is not really possible, it is not really possible कि आप सब कुछ याद करके रखो। अगर आपसे कोई याद करवा रहा है तो टेक्निकली गलत करवा रहा है, क्योंकि ये एक फिक्स अमाउंट है ही नहीं। समझ में आ रही है बात? ये कोई फिक्स अमाउंट है ही नहीं। तो ये ट्रायल एंड एरर वाला मेथड है कि हाँ इस लिमिट तक के आपको मार्जिनल रिलीफ आएगा। And to be very honest, अगर मैं पिछले 6 सालों का डेटा उठा करके देखूं जिसमें 12 अटेम्प्ट आते हैं, इंस्टीट्यूट ने बहुत शायद एक दो केसेस के अंदर में आपको मार्जिनल रिलीफ को टच करवाया है, अदरवाइज मार्जिनल रिलीफ को टच भी नहीं करवाया। यस, तो इसके ऊपर इतना ज्यादा फोकस भी मत करना। हाँ, ये जरूर रखना कि कैलकुलेशन कैसे करते हैं, पर बहुत ज्यादा फोकस करने वाली बात नहीं है। यस, ये पिछले 12 अटेम्प्ट के डेटा की मैं बात कर रहा हूं। अच्छा जी सर।
अब उठा करके देख लेते हैं सर। अब ऐसे केस में मार्जिनल रिलीफ कैलकुलेट कैसे किया जाता है, ऐसे केस में मार्जिनल रिलीफ कैलकुलेट कैसे किया जाता है, लिखने का कोई काम नहीं है, नोट्स में दिया हुआ है। देखिए मार्जिनल रिलीफ क्या कहता है, जहां जहां पे भी ऐसा इंपैक्ट आ रहा है 50 लाख, 1 करोड़, 2 करोड़, 5 करोड़, एज द केस में भी डिपेंडिंग अपॉन असेसी, यस, आप क्या कीजिए, आप सबसे पहले निकालिए टैक्स ऑन 50 लाख, बराबर है। स्टेप नंबर 1, आप क्या करिए, टैक्स उस अमाउंट तक के निकालिए जहां पे सरचार्ज का इंपैक्ट नहीं है। तो आप निकालिए टैक्स ऑन 50 लाख, ऐड कर दीजिए, ऐड कर दीजिए total income minus 50 lakh, add कर दीजिए टोटल इनकम माइनस 50 लाख। मतलब सरकार क्या कह रही है, बात समझिएगा, 50 लाख रुपए तक के, 50 लाख रुपीस तक के आप क्या कीजिए, टैक्स कैलकुलेट कीजिए। यस, अब 50 लाख तक का टैक्स कितना था, 13,65,000 रुपीस, ये रहा हमारे पास कैलकुलेशन, 13,65,000 rupees plus total income minus 50 lakh, बराबर है, टोटल इनकम माइनस 50 लाख, यानी टेक्निकली आप ये पूरा 1 लाख रुपए ऐड कर दीजिए। आप क्या कर दीजिए, ये पूरा 1 लाख रुपए सीधे सीधे क्या कर दीजिए, ऐड कर दीजिए। तो टैक्स ऑन 15 लाख, एक मिनट रुकिए, मैं यहाँ पे थोड़ा सा गलती कर रहा हूं। टैक्स ऑन 15 लाख, 50 लाख दैट इज 13,12,500, और इसमें पूरा का पूरा ऐड कर दीजिए 1 लाख रुपीस, तो आपका टैक्स अमाउंट आ गया 14,12,500। इसमें फिर 4% एचईसी को आप क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। इसमें फिर 4% एचईसी को आप क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। अब आपके मन में एक सवाल यहां पे जरूर आया है, सर अब भी तो आप टैक्स ज्यादा ही दे रहे हो, ये 1 लाख जो आपने कमाए वो तो आप पूरे दे ही रहे हो, 4% एचईसी भी तो दे रहे हो। बिल्कुल सही है, ये 50 लाख के कैलकुलेशन में ये होता है, 50 लाख वाला जो कैलकुलेशन है उसमें ये होगा ही होगा। लेकिन, लेकिन जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ गई, जैसे 1 करोड़ 1 लाख हुआ, 2 करोड़ 2 लाख हुआ, 5 करोड़ 2 लाख हुआ, इसमें ये इंपैक्ट खत्म हो जाएगा। कुछ लोगों को इंपैक्ट आएगा, पर अगर मैं बात कर रहा हूं 140 प्लस करोड़ लोगों की, उसमें हार्डली कुछ लोग ऐसे हैं जिनका ब्रैकेट इतना आना है 50 लाख से ऊपर, और हार्डली कुछ लोग हैं जिनका डॉट 51 लाख, डॉट 52 लाख इस तरह के ब्रैकेट में आना है। यस, तो अगर मैं वाइड रेंज की बात करूं तो ये बहुत बड़ा कैलकुलेशन नहीं है जिसके लिए आप इतना ज्यादा टाइम लगाएं, राइट। तो आप क्या करें, टैक्स निकालें ऑन 50 लाख दैट इज 13,12,500। यहाँ पे मैंने एचईसी नहीं किया क्योंकि एचईसी फाइनल टैक्स पे आएगा, ठीक है। फिर टोटल इनकम माइनस 50 लाख कर दीजिए। टोटल इनकम माइनस 50 लाख कितना था, जो 1 लाख एडिशनल कमाया वो पूरा का पूरा दे दे, जो भी आया टोटल टैक्स, इसके ऊपर आप 4% क्या निकाल दीजिए, एचईसी निकाल दीजिए। यस, ये बन जाएगा आपका फाइनल टैक्स लायबिलिटी, ये बन जाएगा आपका फाइनल टैक्स लायबिलिटी। यस, तो चलिए अब समझते हैं यही टैक्स अगर हमें 1 करोड़ 1 लाख रुपीस के ऊपर निकालना हो तो, यही टैक्स अगर हमें क्या करना हो, 1 करोड़ 1 लाख रुपीस के ऊपर निकालना हो तो हम क्या करेंगे, तो सर आप कैलकुलेट करेंगे tax on 1 crore along with a surcharge.
along with a surcharge of 10%. Yes, up to 1 crore का टैक्स निकालना है। अप टू 1 करोड़ के टैक्स में सरचार्ज तो आना ही है, 50 लाख टू 1 करोड़ वाला। तो यहां जो आप टैक्स निकालेंगे along with a surcharge of 10% निकालेंगे। फिर आप क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे total income minus 1 crore, that is पूरे 1 लाख रुपए एडिशनली ऐड कर देंगे। फिर जो भी आपका टैक्स निकलेगा, टैक्स में आप क्या ऐड कर देंगे सर, एचईसी ऐड कर देंगे। That's how your marginal relief will be done, that's how your marginal relief will be done. तो चलिए सविस्तार पहले पढ़ लेते हैं। आइए पेज नंबर 5 of the notes, chapter number 1 का पीडीएफ मैंने नीचे Telegram चैनल के ऊपर ऑलरेडी आपको पिन कर दिया है, तो आप वहां से ले सकते हैं जब तक कि आपकी बुक नहीं आई। यस, आइए मार्जिनल रिलीफ आप देख सकते हैं हर तरीके के एसएससी के है, local authority, firm, individual, HUF, domestic, foreign companies etcetera, हर एक के लिए मार्जिनल रिलीफ आपको दिया गया है। लेकिन आज तक के किसी और के लिए मार्जिनल रिलीफ नहीं आया। पहले जो ओल्ड टू ओल्ड सिलेबस था उसके लिए एक आध बार फॉरेन कंपनीज के लिए पूछा गया है, डोमेस्टिक कंपनीज के लिए भी पूछा गया है, that too with respect to MAT, individual तो कभी पूछा ही नहीं है। अदरवाइज सॉरी इंडिविजुअली सिर्फ कंपनीज के लिए कभी नहीं पूछा है। हाँ, इंडिविजुअल असेसी के लिए हर बार पूछते हैं। आप क्या करेंगे सर, आप टैक्स कैलकुलेट करेंगे on 50 lakh plus total income minus 50 lakh. तो यहाँ पे हम सिर्फ इनकम टैक्स एंड सरचार्ज की बात कर रहे हैं, जो भी टैक्स निकलेगा इस पे एचईसी अलग से ऐड होगा, राइट। यही आप 1 करोड़ के ऊपर है तो tax on 1 crore along with a surcharge of 10% plus total income minus 1 crore. अब देखिए जहां 1 करोड़ के ऊपर जा रहा है सरचार्ज 15% होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे सिर्फ 10% रखा गया है क्योंकि हम मान रहे हैं टैक्स अप टू 1 करोड़ निकालो, 15% का इफेक्ट नहीं देना है। यस, जहां 2 करोड़ के ऊपर गए, tax on 2 crore along with a surcharge of 15%, total income minus 2 crore. Tax on 5 crore along with a surcharge of 25%, total income minus 5 crore. Yes और no, total income minus 5 crore. तो चलिए अब हम क्या करते हैं, इसके ऊपर कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। जैसे कि मैंने आपको कहा फास्ट ट्रैक के पीछे आपको कुछ क्वेश्चंस भी मैंने दे रखे हैं, इन क्वेश्चंस को हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। यस, इन क्वेश्चंस को अब हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो चलिए 50 लाख वाला कैलकुलेशन तो मैंने आपको बता दिया। आइए नीचे क्वेश्चन देखिए, लिख के भी रखा है काय पे बेस्ड है, बेस्ड ऑन मार्जिनल रिलीफ। ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन को। Compute the tax liability of Akash having total income of 1 crore 1 lakh for the assessment year 24-25, assuming his total income comprised of salary income, income from house property and interest on fixed deposit, assuming all are computed. तो आपको सीधे सीधे टोटल इनकम दी हुई है 1 करोड़ 1 लाख। अब देखिए जहां 1 करोड़ 1 लाख that is 1 crore 1 lakh दी हुई है, मतलब दिमाग में फिट होना चाहिए ये कहीं ना कहीं सरचार्ज बस लगा ही है, वहां तक का कंसेप्ट है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। फिर रजिस्टर ले लीजिए।
Question number 1, based on marginal relief. Yes, based on marginal relief. Total income पकड़िए, रुपीस रुपीस के दो कॉलम डाल दीजिए, बराबर है। ट्राई करना चाहेंगे पहले, चलो जल्दी से ट्राई करो। हाँ जी, तो सर अब देखिए यहां पे जो कैलकुलेशन है, यहां पे जो हम लोगों ने क्वेश्चन रख रखा है, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन को हम old syllabus as well as new syllabus से सॉल्व करेंगे। मतलब old scheme as well as new scheme, मैं सिलेबस बोल रहा हूं, old scheme as well as new scheme से सॉल्व करेंगे। एक ही क्वेश्चन को दो बार करेंगे, मतलब टेक्निकली छह की जगह बारह क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है मालिक। ओके, वन करोड़ वन लाख। अब हमें दिख रहा है इनकम स्लाइटली कहां है, सरचार्ज कंसेप्ट के ऊपर है। तो हम लोग क्या करेंगे सर, यहां पे मार्जिनल रिलीफ का कंसेप्ट लेकर के आएंगे, राइट। तो हमें क्या करना है, एक हम लोग यहां पे टैक्स कैलकुलेशन निकालते हैं। Tax calculation after marginal relief कैसे निकाला जाएगा, जरा याद करके देखो। ओल्ड स्कीम कैसे निकाला जाएगा, याद करके देखना। Tax up to rupees one crore plus total income minus one crore, everybody yes और नो। तो tax up to rupees one crore कितना आता है, जरा लो कैलकुलेटर लो। एक करोड़ में से पहले दस लाख तक का टैक्स एक लाख बारह हजार पांच सौ, बचे हुए पे thirty percent, yes, plus plus don't you think so, surcharge आएगा या नहीं आएगा, सोच समझ के बताना। सरचार्ज आएगा या नहीं आएगा, सोच समझ के बताना। सर बिल्कुल आएगा, सर बिल्कुल आएगा, यस और नो। तो टेन परसेंट का सरचार्ज भी हम इसमें ऐड कर देंगे। क्या आपका टोटल टैक्स आ रहा है thirty ninety three seven fifty, that is thirty lakh ninety three thousand seven fifty. ये टैक्स कैसे आया होगा सर? ये अलॉन्ग विथ सरचार्ज होगा sir, along with surcharge at the rate of ten percent, बराबर है, plus total income minus one lakh. तो टोटल इनकम आपने पूरी ऐड कर देने की कितना बेटा, एक लाख, यस। तो आपका टैक्स कंपोनेंट बन गया thirty one lakh ninety three thousand seven fifty, yes. इसके ऊपर आप क्या ऐड करोगे सर, एच ई सी ऐड करोगे at the rate of four percent into four percent, one two double seven five zero.
तो सर आपका final tax after marginal relief कितना बन जाएगा सर? 33,21,500। एवरीवन चेक कर लीजिए। सबसे पहले आपने क्या किया, मार्जिनल रिलीफ के लिए देखा कि भैया टोटल इनकम स्लाइटली 1 करोड़ के ऊपर है, तो आपने टैक्स निकाला on 1 crore along with the surcharge as may be applicable plus total income minus 1 crore, तो आप लोगों ने टोटल टैक्स निकाला 31,93,750। इसमें बाद में आपने क्या कर दिया, टैक्स पे एचईसी, तो टैक्स पे आपने 4% का एचईसी ऐड कर दिया मालिक, आप पहुंच गए total tax after marginal relief. Yes और नो? यस सर। आप अगर अपना मॉड्यूल ओपन करके देखेंगे तो वो पहले विदाउट मार्जिनल रिलीफ निकालते हैं, फिर आफ्टर मार्जिनल रिलीफ निकालते हैं और डिफरेंस मार्जिनल रिलीफ बोल देते हैं। आप डायरेक्टली मार्जिनल रिलीफ के साथ भी निकाल सकते हो, ये आपका आंसर रहेगा। यस और नो? तो ओल्ड स्कीम के हिसाब से यह हुआ आपका आंसर क्वेश्चन नंबर 1 का। ठीक है, चलो एवरीबॉडी क्वेश्चन नंबर 2 भी देखते हैं। Based on the computation of marginal relief again compute the tax liability of Deepak, 57 years of age, having total income of 2 crore 2 lakh rupees, assuming that उनकी total income comprise करती है etcetera etcetera से, and he has not opted for 115 BAC। अब इस क्वेश्चन में तो डायरेक्टली बोल दिया भैया 115 BAC ऑप्ट नहीं कर रहे, तो ठीक है, हमको क्या है, आ जाओ सर क्वेश्चन नंबर 2 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 यहाँ पे आता है आपका सर टोटल इनकम 2 करोड़ 2 लैक्स, तो ये हो गया आपका 2 करोड़ 2 लैक्स। अब इनकम स्लाइटली ऊपर है, आप क्या करो सर, टैक्स कैलकुलेशन कर लो। Tax calculation after marginal relief old scheme, ठीक है। अच्छा जी, तो आप क्या करेंगे sir, tax on 2 crore along with the surcharge of 15% plus total income minus 2 crore, ठीक है। Tax on 2 crore along with the surcharge of 15%, निकालो जल्दी से, कैलकुलेटर पे लो। 2 करोड़ में से पहले 10 लाख तक का टैक्स आपको पता है, बैलेंस पे 30% ऐड 1,12,500 ऐड 15%। तो सर चेक करिए आपका फाइनल टैक्स पेबल क्या आ रहा होगा। आपका फाइनल टैक्स पेबल आ रहा होगा 66,84,375, 66,84,375 आना चाहिए। इसमें 2 लाख रुपीस पूरे के पूरे आप क्या कर दीजिए, ऐड कर दीजिए, तो आपका टैक्स कंपोनेंट कितना आ जाएगा सर, आपका टैक्स कंपोनेंट आ जाएगा 68,84,375। भैया अपने अपने कैलकुलेशन करते रहना, ह्यूमन है हम, एरर होने के चांसेस हमारे साथ भी है, हम भगवान नहीं है सर, यस और नो, पर हमारे साथ भी हो सकता है। चेक कर लीजिए सर, अपने अपने कैलकुलेशन खुद करिए, बराबर है। ये निकल गया सर आपका टैक्स।
हम्म, अभी सर क्या करेंगे, इसमें एच ई सी ऐड कर देंगे at the rate of 4%, 2 7 5 3 7 5 ऐड कर दीजिए 7159750। डन है सर, चलो बहुत शानदार। हम्म, डन है बेटा। तो that's how your marginal relief come into picture. तो ऐसे हर असेसी के लिए आप क्या करेंगे सर, मार्जिनल रिलीफ निकालेंगे। यू नो क्वेश्चनर के अंदर में ऑलमोस्ट हर तरीके की इनकम पे मार्जिनल रिलीफ पे आपको क्वेश्चन दिए हैं, ओल्ड सिलेबस के लिए भी दिए हैं, न्यू सिलेबस के भी दिए हैं, that is old and new scheme, मैं सिलेबस बोल रहा हूँ, ओल्ड एंड न्यू स्कीम के भी दिए हुए हैं। तो सर आप इसको फॉलो करिएगा। यस मालिक, यहाँ आपका जो ओल्ड टैक्स कैलकुलेशन है ये क्या होता है सर, ओवर होता है। कुछ और क्वेश्चंस हमने आपको यहाँ पे दिए हुए हैं, ये सारे क्वेश्चंस भी हमको क्या करने हैं, सॉल्व करने हैं। ये सारे क्वेश्चंस भी हमको क्या करने हैं, सॉल्व करने हैं। अब कुछ बच्चे जो मतलब जिनसे मेहनत नहीं होती, जो अपने करियर के लिए क्या नहीं है, फोकस नहीं है, वो क्या करेंगे, ये टैक्स कैलकुलेशन वाले पार्ट को क्या कर देंगे, स्किप कर देंगे, ये बोलते हुए कि नहीं चल बाद में कर लेंगे, बाद में कर लेंगे। बाद में कुछ नहीं होता इसलिए तुम यहां हो, बात समझना, बाद में कुछ नहीं होता इसलिए तुम यहां हो। मेरे साथ ही तुरंत ही तभी करना, नहीं तो वीडियो को आगे मत बढ़ाना। हाँ बेटा, ये बात तुरंत याद रखना, कुछ डिसिप्लिन खुद से होते हैं, यस और नो, कुछ डिसिप्लिन खुद से करने होते हैं। और भैया अगर पढ़ना है तो डिसिप्लिन का बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट है, तो मेरे साथ साथ ये करना है आपको। यस, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 के ऊपर आइए। Find out the tax liability in case given below for assessment year 24-25, assuming the taxpayer do not want to opt for alternative tax regime 115 BAC। तो ये अज्यूम करते हैं 115 BAC उसको नहीं लेना है और उसको क्या निकालना है, टैक्स निकालना है। तो चलिए फटाफट टैक्स निकालेंगे, स्टार्ट कीजिए।
यस सर। तो चलिए सबसे पहले प्रॉब्लम को देखेंगे। प्रॉब्लम को देख करके हमें पता चलेगा डिविडेंड इनकम है नहीं, कैपिटल गेन के तीनों कैटेगरी ऑफ इनकम है, अदर इनकम है, लेकिन मेरी टोटल इनकम 75 लाख है। सो वी ऑल नो कि 50 लाख से 1 करोड़ तक के जो ऑल टाइप ऑफ इनकम है उन पे सरचार्ज रेट कितना लगने वाला है मालिक, 10%। यस और नो? इन पे सरचार्ज रेट कितना लगने वाला है, 10%। तो उस हिसाब से आराम से कैलकुलेशन हो सकता है। मेरे साथ आइए, मेरे साथ आइए। प्रॉब्लम नंबर 3, ठीक है। अब कुछ बच्चे जो बहुत ही आलसी होंगे वो हो सकता है मेरे को मैसेज कर दे कि सर प्लीज ये जो आप लिख रहे हैं सर इसका ही पीडीएफ हमें शेयर कर दे। बेटा देखो, कुछ जगह ना खुद को मेहनत करनी होती है, उनमें से लिखना भी एक है, समझ में आया? कुछ जगह खुद को मेहनत करनी होती है, राइट। हर चीज आपको रेडीमेड नहीं मिलेगी, कुछ चीज के लिए मजे अलग है, लिखने के भी अपने मजे अलग है, तो ये कर लेना प्लीज, ये मत मांगना, मिलने नहीं वाला, ठीक है, मिलने नहीं वाला। तो मतलब इत, मैं चाहता ही नहीं एज अ टीचर कि तुमको इतना स्पून फीडिंग कर दूं कि तुम्हारे मुंह तक के हर चीज लाके दे दूं, क्योंकि पेपर बेटा तेरे को ही सॉल्व करना है और फाइनल लेवल पे तेरे से एक्सपेक्टेशन बहुत हाई है, पेपर लेंदी ही रहेगा। Please don't believe any kind of thing. DT के पेपर हमेशा लेंदी रहते हैं, पिछले 10 साल के पेपर उठा करके देख लो, वो लेंदी ही होंगे। तो आपको इतनी राइटिंग प्रैक्टिस होनी ही चाहिए हर बार। यस, सो प्रॉब्लम नंबर 3। हाँ जी सर, और कुछ नहीं मिल रहा तो एक्स के लिए लिखना, असेसमेंट ईयर लिखना, एटसेट्रा। अब मैं क्या कर रहा हूं सर, यहां पे ले लेता हूं पर्टिकुलर्स, ठीक है, ओके। यहां पे ले लेता हूं सर मेरी जो भी इनकम आ रही है, यहां पे ले लेता हूं मेरी जो भी इनकम आ रही है। लेट्स से मेरी इनकम कौन कौन सी है, पहला है 111 ए वाली, फिर है 112 वाली, फिर है 112 ए वाली, और फिर है मेरी अदर इनकम, और इसके ऊपर हमारा जो टोटल है वो, ठीक है सर। सबसे पहले इस पे इनकम टैक्स कितना लगेगा। अब 111 ए की इनकम सर कितनी है, 111 ए की इनकम मेरे पास यहाँ बुक है, मैं उसी से निकाल रहा हूँ, आप भी निकालिए। 6 लाख पे 15% आने वाला है सर, तो 6 लाख पे 15%, ये आया सर आपका 90,000 रुपीज़, तो ये आया सर 90,000। नेक्स्ट है आपका 3 लाख, 3 लाख पे 20%, ये आया सर 60,000 रुपीज़, तो ये आपके लिए अवेलेबल हो गया सर। तीसरा है 7 लाख, 7 लाख में से पहले 1 लाख बाजू करो, बचे हुए पे 10%, ये आया सर 60,000 रुपीज़। अब आपकी जो अदर इनकम है वो है 59 लाख, ठीक है, 59 लाख में से 10 लाख माइनस कर दिए, बचे हुए पे 30%, इसमें ऐड किया 1,12,500, दैट इज 1,12,500। टोटल बना आपका टैक्स कंपोनेंट इज 15,82,500। इन सबका ग्रैंड टोटल अगर हम लोग करेंगे तो वो पहुंच जाएगा सर आपका 17,92,500। एवरीबॉडी प्लीज चेक।
यस, स्पीड लाना पड़ेगा मालिक, कोई ऑप्शन नहीं है, आपको स्पीड लाना ही पड़ेगा, इसमें कहीं कोई दरकार नहीं है। ये हो गया आपका टोटल इनकम पे जो आपका टैक्स है अकॉर्डिंगली वो। अब आते हैं सरचार्ज। अब surcharge across all case of income कितना रहने वाला है, 10% ही रहने वाला है। यस, तो यहाँ पे आ गया आपका 9000, यहाँ पे आ गया 6000, आखिरी का बस एक जीरो गायब कर देना, 158250, और यहाँ पे आपकी सब टोटल भी एक जीरो गायब करके वही आनी है। यस, ये बना आपका सरचार्ज। तो भाई साहब यहाँ पे आप अपना टोटल टैक्स निकालोगे 99,000, 66,000, 66,000, ये बनेगा आपका 1740750 और ये बन रहा है आपका 1971,750। चेक कर लो, चेक करो सर। इसमें सर आप एच ई सी ऐड कर दीजिए at the rate of 4%। Yes, तो ये सर बैठ रहा है आपका 3960, 66,000 पे सर 2640, यहाँ पे भी 2640, 1740750 into 4%, 69630, 1971750, ये आया आपका 78870। डन है मालिक। तो सर आपका टोटल टैक्स बन जाता है, चेक करिएगा, 102960, 66,000 एट 2640, सर 68,640, यहाँ पे भी 68,640, ये बनता है 1810380 एंड सर फाइनल टैक्स आपका बनता है 2050620। Everybody please check. तो सर सिर्फ रिवीजन नहीं करेंगे, एग्जाम ओरिएंटेड फास्ट ट्रैक है, सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने के ऊपर फोकस है, प्रैक्टिकल इंटरलिंकिंग के ऊपर फोकस रहेगा, अभी नहीं आगे के हर चैप्टर के अंदर में, क्योंकि यहां पे डेमो की बात नहीं चल रही है, पूरा फास्ट ट्रैक फ्री है साहब।
आपका क्वेश्चन है, देख लीजिए। यहाँ पे अकॉर्डिंगली असेसी के हिसाब से हेडिंग आना चाहिए, असेसमेंट ईयर आना चाहिए, ये होना ही चाहिए, ठीक है। कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स लायबिलिटी, ये तीन चीज आपके हेडिंग में चाहिए ही चाहिए। Paper presentation is of utmost important thing. Yes, answer बहुत लोगों को आता है, पेपर प्रेजेंटेशन नहीं आता, जिसके कारण में क्या होता है, लोगों से गड़बड़ होती है। ये गलती हमें नहीं करनी चाहिए, हमें बिल्कुल बैठ करके सॉल्व करना चाहिए। आप लाइब्रेरी में बैठे हो, आप घर पे बैठे हो, जहां ये वीडियो देख रहे हो, मेरे साथ प्रैक्टिस करो तो ये वीडियो देखो, नहीं तो वीडियो को रोक दो। सिर्फ ये मत करो कि हाँ चलो वीडियो अवेलेबल है तो हमने देख लिया, प्लीज ये मत करो, मैं चाहता ही नहीं तुम ये करो। समझ में आ रही है बात? ये चाहता ही नहीं। बैठ करो तो पूरे ईमानदारी से करो, नहीं तो नहीं करने का। फोन वोन सब बाजू रखने का और देखने का। देखिए जब आप फाइनल में होते हो ना तो डिस्ट्रैक्शन दुनिया भर के होते हैं। एक तरफ घर का टेंशन चल रहा है, दूसरी तरफ फाइनेंशियल टेंशन चल रहा है, तीसरी तरफ वो क्या कर रही होगी, वो क्या कर रहा होगा, इसका टेंशन चलता रहता है, अपने करियर से रिलेटेड थॉट आते रहते हैं, यस और नो, ऐसी बहुत सारी चीजें होगी। लेकिन बेटा एक बात याद रख, जब तू पढ़ रहा है ना तो पढ़ने के अलावा कुछ और नहीं होना चाहिए, क्योंकि जितनी प्रॉब्लम है तेरी है तभी सॉल्व हो सकती है जब तू पढ़ के डिग्री ला ले। मोस्ट सेंसिबल चीज, तेरे को मैं फालतू कितना भी मोटिवेशन दे दूं, तू फाइनल का स्टूडेंट है, तेरे पे कोई असर नहीं पड़ने वाला। तेरे पे सिर्फ एक चीज का जिम्मे, देख, जिम्मेदारी तेरे को खुद को भी पता है, सिर्फ तेरे को यह समझना है कि हाँ ये जिम्मेदारी मेरे पे है और मैं जितना जल्दी एक्ट करूं उतना अच्छा होगा, और जितनी जिम्मेदारी से एक्ट करूं उतना अच्छा होगा। Are you getting the point? तो प्लीज फोकस करिए एंड मूव ऑन करेंगे सर नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। उम्मीद कर रहा हूं मजा आ रहा होगा। और सर लाइक मेरे को 500 दिए तो ही नेक्स्ट वीडियो आएगा, मैं पहले ही बता रहा हूं। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 4 के ऊपर। Find the tax liability of the below given things. They do not want to opt for alternative tax regime. यहाँ पे आपको डिविडेंड इनकम भी दी हुई है, सम टोटल आपकी इनकम का बन रहा है 3 करोड़, मतलब हम already higher rate of surcharge पे जा चुके हैं। यहाँ ध्यान देने लायक बात यह है, आपकी अदर इनकम ऑलरेडी 2 करोड़ रुपीस के ऊपर है, तो जो रेट ऑफ सरचार्ज होगा अदर इनकम पे वो होगा 25%, और जो डिविडेंड इनकम पे होने वाला, जो आपके dividend and capital gain income है, इन पे जो सरचार्ज रेट रहेगा ये रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा। Yes everyone, problem number 4, problem number 4, बढ़िया आगे सर, रीड द क्वेश्चन, डन है सर। चलिए अगर आप देखेंगे फॉर्मेट आप कैसा भी यूज करें इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। एक और फॉर्मेट दिखाता हूं आपको, इस फॉर्मेट में भी चलेगा आपका आंसर, कोई तकलीफ नहीं है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे आपको आपकी टोटल इनकम तो देखने को मिली गई, सबसे पहले आपको यहाँ पे आपकी आपकी टोटल इनकम तो देखने को मिली ही गई। अब आते हैं अदर इनकम के ऊपर। सबसे पहले ए ले लेते हैं, special income taxable at special rate, we all know.
Long term capital gain under section 112। अगर मैं बात करूं long term capital gain under section 112 की, तो 1 लाख के ऊपर 20%, that is 20,000 rupees is the tax. Yes. फिर आता है long term capital gain under section 112 A. 112 A वाली इनकम आपकी कितनी है सर? एक टू लाख रुपीस है, तो 1 लाख पे 10% मतलब ये हो गया 10,000 रुपीस, चेक कर लेना। फिर आता है आपका short term capital gain under section 111 A. Yes, 111 A वाला आपका इनकम है 3 लाख, 3 लाख पे 15% एवरीबॉडी, ये आता है सर आपका 45,000 रुपीस। करते जाओ करते जाओ करते जाओ। अब जो आपकी डिविडेंड इनकम है इस पे स्पेशल रेट ऑफ टैक्स नहीं है, वो नॉर्मल रेट ऑफ टैक्स पे आएगी, वो नॉर्मल रेट ऑफ टैक्स पे आएगी, पर उस पे सरचार्ज रेट जो है ये डिफरेंट है। तो इसका कैलकुलेशन कैसे करना मैं वो आपको बताऊंगा। इस क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट भी मार्क करके रखना। यस, इस क्वेश्चन में आपको इंपॉर्टेंट भी मार्क करके रखना है। इन पे सरचार्ज का जो कैलकुलेशन है ये अलग होगा। यहां पे आते हैं अदर इनकम, यहां पे आते हैं आपके अदर इनकम के ऊपर। चलो अब आपके अदर इनकम के ऊपर, अब आपकी अदर इनकम कितनी बची सर? Three lakh, three crore thirty four lakh plus इधर का 13 लाख, ये बना सर आपका 347। तो आपकी सर टोटल इनकम बनी 347। चेक कर लो मालिक, आपकी टोटल इनकम बनी 347। अब इसमें आपको दो कंपोनेंट अलग करने पड़ेंगे, डिविडेंड का कंपोनेंट ऑफ टैक्स अलग करना पड़ेगा और अदर इनकम का कंपोनेंट ऑफ टैक्स अलग करना पड़ेगा, प्रोपोर्शनल टैक्स। हम ये ऐसा क्यों कर रहे हैं सर? हम ये ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि डिविडेंड पे जो सरचार्ज रेट है वो 15% पे रिस्ट्रिक्टेड है और अदर इनकम पे जो सरचार्ज रेट है वो हायर रेट पे है। तो हमें क्या करना पड़ेगा? टैक्स प्रोपोर्शनल करना पड़ेगा, मतलब प्रोपोर्शनेट डिविडेंड इनकम पे टैक्स कितना और अदर इनकम पे टैक्स कितना। ये सुनो, तो चलिए अगर मैं बात करूं डिविडेंड इनकम की, टैक्स ऑन डिविडेंड इनकम की अगर मैं बात करूं, ठीक है, सबसे पहले मेरे को टोटल टैक्स निकालना पड़ेगा। टोटल टैक्स कितना आएगा बात करके देखिए, थ्री करोड़ फोर्टी सेवन लाख में से 10 लाख को हटा दिया, बचे हुए पे 30% ऐड किया 1,12,500, तो मेरा जो टोटल टैक्स कंपोनेंट है वो जा रहा है, चेक करिए, one crore two lakh twenty two thousand five hundred. क्या आपका भी ये आ रहा है? मुझे जल्दी से बताइएगा। जो टैक्स कंपोनेंट आ रहा है अदर इनकम पे वो आ रहा है आपका 1 करोड़ 2 लाख 22,500 आपका भी आ रहा है। अब इसमें से dividend component and other component अलग करना पड़ेगा। Now you tell me, you tell me what is the dividend income in the total income? Dividend income is 13 lakh in the total income of 3.47 crore into the tax component आपका आया 10222,500। Everybody yes और नो? कुछ लोग टैक्स बचाने के लिए क्या करते हैं, जो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट है वो डिविडेंड से भी एडजस्ट करते हैं। मतलब रियल लाइफ में मैं आपको बता दूं, इस पे कोई क्लैरिफिकेशन नहीं। हाँ, वहां पे ये लिखा है प्रोपोर्शनेट इनकम होना चाहिए, लेकिन बहुत सारे लोग क्या करते हैं, टैक्स बचाने के लिए जो बेसिक एग्जम्पशन है उसको डिविडेंड से भी एडजस्ट करते हैं ताकि आपका ओवरऑल टैक्स लायबिलिटी कम आ जाए। यस, सॉरी डिविडेंड से बोल रहा हूं, पीजीबीपी से या अदर इनकम से एडजस्ट करते हैं ताकि आपका ओवरऑल टैक्स लायबिलिटी कम आ जाए। पर खैर, this is the again agreed method जो वो फॉलो करते हैं। 13 lakh divided by 3 crore 47 lakh into, तो सर आपके डिविडेंड कंपोनेंट पे आ रहा है, डिविडेंड कंपोनेंट का टैक्स आ रहा है 382976, राउंड ऑफ करके मैं 6 पे लिख रहा हूं, 0.5 आ रहा है वो। और जो आपकी अदर इनकम पे है, tax on other income minus 382976 कर लो, ये बना आपका 98,39,524। चेक कर लो, ध्यान से सुनिए सर मैंने क्या किया, प्लीज ध्यान से देखिए। यहां पे हमारे साथ एक सिचुएशन थी। सिचुएशन क्या थी सर? डिविडेंड के ऊपर सरचार्ज रेट 15% के ऊपर नहीं है और अदर इनकम के ऊपर जो सरचार्ज रेट है ये एनहांस सरचार्ज है 25% एंड 37% वाला। तो मुझे क्या करना था, मुझे आपकी जो अदर इनकम है, अदर इनकम पे जो टैक्स है डिविडेंड या पीजीबीपी पे, टैक्स तो नॉर्मल स्लैब रेट से ही है, सरचार्ज रेट अलग है। टैक्स तो नॉर्मल रेट से ही है, सरचार्ज अलग अलग है। तो मैंने क्या किया, मैंने मेरी टोटल इनकम के ऊपर टैक्स निकाला और इस टैक्स को मैंने डिविडेंड के कंपोनेंट का अलग कर दिया और अदर इनकम के कंपोनेंट का अलग कर दिया प्रोपोर्शनेट बेसिस पे। जितनी उसकी इनकम है उसके प्रोपोर्शन में मैंने इसे क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। यस और नो? चेक कर लो मालिक वापस से। सबसे पहले हम लोगों ने long term capital gain, short term capital gain पे स्पेशल रेट ऑफ टैक्स निकाला, जैसे हम हर बार निकालते आए हैं बिल्कुल वैसे ही कर लिया हमने। फिर हमने अदर इनकम ली, अदर इनकम, अदर इनकम में क्या क्या आया, डिविडेंड एंड अदर इनकम आया। अब इन दोनों पे टैक्स जो है वो तो स्लैब रेट से है, सरचार्ज रेट अलग अलग है। तो हमने सबसे पहले टोटल टैक्स निकाला, जिस तरीके से निकालते हैं हम लोग ओल्ड स्कीम में वैसे निकाल दिया हम लोगों ने। फिर डिविडेंड प्रोपोर्शनल की इनकम का टैक्स कितना और अदर प्रोपोर्शनल की इनकम का टैक्स कितना, हमने ऐसे दो पार्ट के अंदर में इसको डिवाइड कर दिया। क्लियर है मालिक? अब आपको समझ में आया भैया हमारा टोटल टैक्स निकल के बाहर आएगा। What is our total tax?
1 add 30 add 45, हमारा सर टोटल टैक्स जा रहा है, हमारा सर टोटल टैक्स जा रहा है one crore two lakh ninety seven thousand five hundred. Check कर लेना, normal plus special that is A plus B, ये सर जा रहा है हमारा टोटल टैक्स, बराबर। अब इसमें हम लोग एड बैक करेंगे सरचार्ज। अब ध्यान से सुनना, capital gain and dividend income पे सरचार्ज कितना है? 15%। तो long term capital gain, long term capital gain कितनी इनकम थी sir? Long term capital gain under section 112 कितना था सर? 20,000, 20,000 का 15% एट द रेट ऑफ 15%। ये आ गया सर 3,000, तो ये आ गया सर 3,000 रुपीज़। फिर आया long term capital gain under section 112 A, 112 A कितना था सर? 10,000, 10,000 का 15%। सर असली सीए स्टूडेंट वही जो छोटे कैलकुलेशन में भी कैलकुलेटर यूज कर ले, याद रखना। Short term capital gain sir 115 A, short term capital gain 115, sorry 111 A at the rate of 15%, तो 45,000 का 15%, ये आया सर 6750। चेक कर लो। और जो आपका यस, जो आपका डिविडेंड कंपोनेंट है, जो आपका डिविडेंड कंपोनेंट है उसके ऊपर भी एट द रेट ऑफ 15%, तो आपका डिविडेंड कंपोनेंट का टैक्स क्या था? 382976, 382976 इंटू 15%, ये आया सर 57446। ठीक है। अब आपकी अदर इनकम का कंपोनेंट, अब आपकी other income between 2 crore to 5 crore bracket है, हेलो, तो आपका जो टैक्स कंपोनेंट होगा 9839524 इंटू, इंटू कितना परसेंट आएगा बोलो सर? 25%, क्योंकि हम 5 करोड़ के ऊपर नहीं जा रहे, तो 9839524 इंटू 25% 2459881, बराबर। ये सर आपके सरचार्ज कंपोनेंट हुए। सर समझ में आ रहा है सभी लोगों को? हाँ या हाँ, यस, हाँ या हाँ। तो चलो चेक करो आपका टोटल सरचार्ज कितना हुआ, five seven double four six plus six five zero plus fifteen plus three का टोटल सरचार्ज हुआ twenty five lakh twenty eight thousand five seventy seven. ठीक है सर, तो ये बना आपका sir total tax plus surcharge.
ये आया सर आपका one crore twenty eight lakh twenty six thousand zero seventy seven, बराबर। इसमें सर आप ऐड कर देंगे अपना H E C at the rate of four percent, पहले टैक्स फिर सरचार्ज फिर H E C into four percent. ये सर आया आपका five one three zero four three, add करके आपका टोटल टैक्स लाइबिलिटी निकला one crore thirty three lakh one crore thirty three lakh thirty nine thousand one twenty. Perfecto, check कर लीजिए। यस सर, उम्मीद कर रहा हूं सर मजा आ रहा होगा टैक्स कैलकुलेशन में। आप में से कई लोग तो सर पहली बार टैक्स पढ़ रहे होंगे, तो आप अपने दोस्तों को भी बता सकते हो भैया ये पहली बार भी कोई पढ़ रहा है तो उसको आराम से समझ में आएगा। It's just that extra practice करनी पड़ेगी, इसमें कोई दो मत नहीं है सर, कोई दो मत नहीं है। और एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करने के लिए ही हमने क्वेश्चन नाम की चीज निकाली है कि भैया आप वहां से एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करते रहो। यस, क्योंकि कम टाइम में डीटी खत्म करना ये बहुत बड़ा चैलेंज है, बहुत बड़ा वास्ट सब्जेक्ट है। आप जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे, इस सब्जेक्ट की खास बात यही है, यू नो, इस सब्जेक्ट की खास बात यही है, ये बिल्कुल समय के अनुसार है। जैसे जैसे आगे बढ़ते जाते हैं पिछली यादें जो होती है वो धुंधली होती जाती है, अनलेस एंड अनटिल आप जाके उसको रिफ्रेश कर दें। यस, तो ये सब्जेक्ट का ड्रॉबैक बोलो वो है, क्योंकि कंटेंट इतना ज्यादा है, एक्सपीरियंसेस इतने ज्यादा हैं कि आप जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे वैसे वैसे खत्म होते जाएगा। हाँ जी, चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव आप फटाक से सॉल्व करेंगे, मेरे साथ सॉल्व करेंगे। Question number five, find out the tax liability given case के अंदर में अगेन डिविडेंड इनकम के साथ आपको दी हुई है। इसी तरीके का एक क्वेश्चन है, फिफ्टीन करोड़ इलेवन लाख दिया है, मतलब पांच करोड़ के ऊपर कंपोनेंट वाली चीज आपको दी हुई है। प्लीज मेरे साथ फटाफट आप क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। रुकने का नहीं, थकने का नहीं। पचास बार मन बोलेगा कि चल यार रुक जाते हैं, कुछ नहीं कुछ नहीं। सर मैं भी मेहनत कर रहा हूं और भारत के उस हर बच्चे के लिए मेहनत कर रहा हूं जो सर अभी अफोर्ड नहीं कर सकता क्लास को, नए सिलेबस में आ चुका है, अफोर्ड नहीं कर सकता, कहीं ना कहीं उसने उम्मीद छोड़ दी थी इस एग्जामिनेशन के लिए। टेंशन नहीं लेना, विजय भाई तेरे साथ खड़ा है, हम करेंगे और बहुत अच्छे से करेंगे सर। सर हम जैसे मिडिल क्लास लोग होते हैं जो अपने सपनों को पूरा करने के लिए खड़े होते हैं और हम करेंगे भी। चलिए आइए सर।
Particulars rupees rupees. चलो बॉस, हाँ जी, तो अगर मैं फास्ट ट्रैक बुक को देखूं तो यहाँ पे हमारे को डिविडेंड इनकम भी दिख रहा है, सब अदर इनकम भी दिख रही है। तो सबसे पहले ए स्पेशल टैक्स फटाफट निकालिए मेरे साथ सर, स्पेशल टैक्स, और प्रैक्टिस करो और मेहनत करो। चलो स्पेशल टैक्स बताओ, स्पेशल टैक्स किस किस तरीके से निकलेगा। सबसे पहले आएगा सर आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन 112 के हिसाब से देख लेते हैं सर, 2 लाख दिया है तो सर 2 लाख इंटू 20% यह आया सर 40,000 रुपीज। तो लो सर 40,000 रुपीज आपका टैक्स आ गया। फिर आया आपका long term capital gain under section 112 A, ये आया सर 1 2 3 8 करोड़, इसमें से 1 लाख माइनस किया 10%, तो ये आया सर सेवन लाख सॉरी 79 लाख 90,000। फिर आया सर आपका short term capital gain under 111 A, ये सर आया आपका 15,000। एवरीबॉडी, ये आपका स्पेशल टैक्स बना। बी नॉर्मल टैक्स, यहाँ पे बनी सर हमारी टोटल इनकम, हमारी अदर टोटल इनकम कितनी बैठ रही है, दिस रफली comes to around 7 crore 8 lakhs. Everybody, so tax on above as per the old scheme, so this comes to 2 crore 10 lakh 52,500, 2 crore 10 lakh 52,500। आ जाओ मालिक, 2 करोड़ 10 लाख 52,500। सभी लोग आ गए, गुड। अब इसमें से और दो डिवीजन होंगे, tax on dividend component, proportionately dividend component पे निकालो। What was dividend income, 49 lakh out of total income 7.08 crore into 21052500। Sir check करिए, this is coming to 1457023, that's 14,57,023। और यहीं पे आपकी टैक्स ऑन अदर इनकम coming to one crore ninety five lakh ninety five thousand four seventy seven. Everybody please check, sum total बनेगा दिस। तो सर यहां तक आपका टोटल टैक्स जो बनना चाहिए वो बनना चाहिए two crore ninety lakh ninety seven thousand five hundred. ये सिर्फ टैक्स कंपोनेंट बना, ठीक है। इसमें ऐड करेंगे सर सरचार्ज, इसमें सर ऐड करेंगे surcharge. Long term capital gain under section 112, long term capital gain under section 112, thousand into 15%, ये आया sir 6000। Long term capital gain under 112A, ये आया सर 11 लाख 98,500। फिर आया sir short term capital gain under section 111A, ये आया sir double two five zero, all were at the rate of 15%। And इसमें एक और कंपोनेंट ऐड हो जाएगा सर डिविडेंड, ये आया sir two lakh eighteen thousand five five three, two lakh eighteen thousand five five three. और आपकी जितनी भी बची हुई इनकम है उसके ऊपर at the rate of 37% ये आया आपके अदर इनकम के ऊपर। तो सर आपके अदर इनकम के ऊपर आपकी income one nine five nine five four double seven into thirty seven percent, that is coming to seventy two lakh fifty thousand three twenty six. एक आध रुपए के लिए झगड़ना मत, आगे पीछे होता रहेगा, कोई तकलीफ नहीं है। तो सर छः हज़ार Eight six seven five, eight six seven five six two nine, दोनों को मिलाओ सर, टोटल टैक्स बनेगा three crore seventy seven lakh three one two nine, three crore seventy seven lakh seventy three thousand one twenty nine. इसमें ऐड होगा H E C at the rate of four percent, two four percent, fifteen lakh ten thousand nine twenty five. Your sum total tax would come to three crore ninety two lakh eighty four thousand zero five zero after round off. Five four आ रहा है आफ्टर राउंड ऑफ, आपका जीरो फाइव जीरो आना चाहिए, आपका जीरो फाइव जीरो आना चाहिए। चेक कर लो, यस और नो। तो प्रभु ये था आपका, अ, यू नो टैक्स कैलकुलेशन। आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट जितने क्वेश्चन हमने सॉल्व किए हैं। एक लास्ट क्वेश्चन जो है ये आपके लिए होमवर्क रहेगा sir, right, same type of question है, आपके लिए होमवर्क रहेगा और इसका आंसर क्या होगा मैं वो भी आपको बता के दे देता हूं सर। इसका फाइनल आंसर आपको आना चाहिए fifty seven lakh nineteen thousand eight seventy. आप इसको घर पे सॉल्व करेंगे। इसका फाइनल आंसर मैं आपके सामने रख रहा हूं, सम टोटल मैं आपके सामने रख रहा हूं, that will come to fifty seven lakh nineteen thousand eight seventy. ये इसका आंसर आना चाहिए। तो घर पे आप एक बार प्लीज चेक करिएगा, फॉर्मेट आपको पता है, फॉर्मेट के थ्रू आपने एक बार चेक करना। ये किस कंसेप्ट पे बेस्ड होगा मैं आपको वो भी बताता हूं। ये होगा सरचार्ज के लास्ट वाले कंसेप्ट पे बेस्ड कि अगर आपकी other income plus capital gain dividend income मिला के टू करोड़ के ऊपर जा रहा है तो सरचार्ज रेट क्या, ये वो कंसेप्ट पे बेस्ड होगा। तो बड़े ध्यान से इसको सॉल्व कीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन है, सॉल्व कीजिएगा, फाइनल आंसर आना चाहिए fifty seven lakh nineteen thousand eight seventy. इसको घर पे सॉल्व कर देना। एंड मजे कर लेना। तो सर यहां तक के आप देखिए हम लोगों ने क्या किया, यहां तक के आपका ओल्ड टैक्स स्कीम पूरा का पूरा खत्म हो चुका है। ओल्ड टैक्स स्कीम पूरा का पूरा खत्म हो चुका है। एक बार क्विक रिवीजन करते हैं, जरा ध्यान से देखिएगा आपके ही अपने नोट्स के थ्रू, प्लीज चेक करो। सबसे पहले हमने क्या किया, कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी वगैरह पढ़ा। उसके बाद हम लोगों ने टैक्स कैलकुलेशन चालू किया ओल्ड स्कीम के अंदर में। तो ओल्ड स्कीम के अंदर में हम लोगों ने टैक्स कैलकुलेशन में सबसे पहले क्या पढ़ा, स्लैब रेट पढ़ा। स्लैब रेट के अंदर में कहीं कोई अमेंडमेंट नहीं है। फिर हमने रिबेट पढ़ा, राउंड ऑफ पढ़ा, एचईसी पढ़ा, स्पेशल एडजस्टमेंट पढ़ी, सरचार्ज पढ़ा। ये सुनो, सरचार्ज के बाद हमने स्पेशल रेट ऑफ टैक्स भी पढ़ा। स्पेशल रेट ऑफ टैक्स पढ़ने के बाद हम लोग कहां पहुंचे सर, हम लोग पहुंचे tax rate for other assessee के ऊपर। तो company, firm, AOP, BOI, local authorities के लिए हम लोगों ने टैक्स पढ़ा, राइट, एंड कोऑपरेटिव्स के लिए हम लोगों ने टैक्स पढ़ा। यहां से हम आगे बढ़े, हम लोगों ने मार्जिनल रिलीफ नाम का कॉन्सेप्ट पढ़ा और मार्जिनल रिलीफ किस तरीके से अप्लाई होता है उसके क्वेश्चन करे। स्पेशल रेट के साथ टैक्स कैलकुलेशंस करा, नॉर्मल रेट के साथ हम लोगों ने टैक्स कैलकुलेशन करा, कंबाइंड क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किए। तो उम्मीद कर रहा हूं कि यहां तक के आपको जो आपका, अ, टैक्स कैलकुलेशन वाला पार्ट है ओल्ड सिलेबस का, ये पूरा का पूरा समझ में आया होगा। तीन बातें मैं अपफ्रंट कह दूं, देखिए अगर यही आपका रेगुलर लेक्चर होता ना तो आप हर एक चीज के ऊपर एक एक प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे होते, लेकिन फास्ट ट्रैक में टाइम कंस्ट्रेंट होता है, कंटेंट कहीं पे भी कॉम्प्रोमाइज नहीं होता, कंटेंट बिल्कुल वैसा ही रहता है, बस आपके जो नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स है उसको हमें रिस्ट्रिक्ट करना पड़ता है because of the time constraint. तो ये आपको क्या करना चाहिए, घर पे एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करना चाहिए। डीटी चार्ट्स की अगर मैं बात करूं, मैं आपको बताता हूं सर, डीटी चार्ट्स की अगर मैं बात करूं, शायद यहां पे हो भी, शायद यहां पे हो भी, तो सर आप देखेंगे, आप देखेंगे एक पेज के अंदर में ये है फाइनल का चार्ट बुक, ये है फाइनल का चार्ट बुक, ये पूरी चीज आपको एक पेज के अंदर में लाई हुई है। 80 पेजेस के अंदर में पूरा डीटीएन इंटरनेशनल टैक्स का चार्ट है। इंडिया में पहली बार किसी ने इंट्रोड्यूस किया हुआ है। तो ये चार्ट बुक बनाई है, आप यहां अगर ध्यान से देखोगे सर, एक पेज में आपका ओल्ड स्कीम पूरा खत्म और न्यू स्कीम आपका यू नो जो डिफॉल्ट टैक्स स्कीम है वो आपका न्यू पेज के अंदर में खत्म। दो पेज के अंदर में पूरा चैप्टर नंबर 1 खत्म है। तो इससे शॉर्ट और कुछ नहीं हो सकता, इससे शॉर्ट और कुछ नहीं हो सकता। ये बिल्कुल यू नो कंसाइज थिंग है जिसमें सब कुछ कवर है विद अमेंडमेंट, ठीक है। तो यहां पे सर आपका जो ओल्ड टैक्स स्कीम है ये क्या होता है सर, ओवर होता है, और यही पार्ट ए भी इस लेक्चर का आपका ओवर होता है। अगला पार्ट मैं तुरंत आपको फटाफट अपडेट कर दूंगा। जैसा आप जानते हैं डेली बेसिस पे अपडेट हो रहा है। आपकी दो बड़ी जिम्मेदारी है, पहला पढ़ना है और वहीं के वहीं इस वीडियो के साथ साथ अपने क्वेश्चन से क्वेश्चन सॉल्व कर लेने के हैं। दूसरी बड़ी जिम्मेदारी है वीडियो को लाइक करके अपने सारे दोस्तों को बताना है, हर उस बच्चे तक के भारत के पहुंचाना है जो, अ, यू नो, अ, लेक्चर अफोर्ड नहीं कर पाएगा, क्योंकि हम चाहते हैं सर हर उस बच्चे का पास शिक्षा का तो अधिकार है ही है जो यू नो अफोर्ड नहीं भी कर सकता। नवंबर 23 के लिए भी क्या था, मई 24 नवंबर 24 के लिए भी कर रहा हूं, बस आपका प्यार चाहिए और कुछ नहीं। यस, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा सर, और हाँ याद रखें, पढ़ो तो हद कर दो वरना प्रोग्राम रद्द कर दो। मिलूंगा आपसे अगले पार्ट के अंदर में।